Welcome back friends. दोस्तों, आज मैं class 3 s.st के lesson 4 जिसका नाम our dresses है उसकी exercise के बारे में बात करूंगा। Listen it carefully. तो चलिए समय ज़्यादा ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं our dresses chapter lesson number 4 का exercise. देखिए इसमें जो टिक द करेक्ट ऑप्शन में फर्स्ट है, tick the correct option first, woollen clothes are worn in. जो वुलन क्लॉथ्स हैं किस मौसम में पहने जाते हैं? तो समर, विंटर, रेनी सीजन। तो हम लोग विंटर को टिक करेंगे क्योंकि जो वुलन क्लॉथ्स होता है, गर्म कपड़े, ऊन वाले कपड़े, वो ठंडी के दिनों में पहने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, an occupation linked with uniform is. कोई ऐसा जॉब बताइए जो कि जिसका यूनिफॉर्म फिक्स हो। जैसे यहाँ पे देखिए आर्टिस्ट है, इंटीरियर डेकोरेटर है और उसके बाद पायलट है। तो जो हीरो हीरोइन होते हैं उनका तो भाई कोई फिक्स यूनिफॉर्म तो है नहीं, इंटीरियर डेकोरेटर का भी कोई फिक्स यूनिफॉर्म नहीं होता, लेकिन जो पायलट होते हैं उनका यूनिफॉर्म वाइट कलर का होता है, हम सब जानते हैं। तो इनका जो यूनिफॉर्म है वो पायलट का ऑक्यूपेशन से लिंक्ड है। ओके, आगे देखते हैं third, what do people wear in hot and humid climate. लोग हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट वाले मौसम में क्या पहनना पसंद करते हैं, किस चीज़ के कपड़े, लाइनन का, कॉटन का या बोथ। तो यहाँ पे देखिए अगर यहाँ हाई टेम्परेचर की बात किया होता केवल, तब तो लाइनन और कॉटन दोनों हम लोग टिक करते, बोथ। लेकिन जब हॉट एंड ह्यूमिड यानी गर्म मौसम भी है और नमी वाला मौसम है, ठीक है, तो इस तरह बारिश में जैसा मौसम होता है, तो इस तरह के मौसम में हमारा cotton it is the right answer. अगर हॉट टेम्परेचर वाला एरिया होता केवल तो वहाँ पे हम दोनों के लिए बोथ टिक करते, लेकिन इस क्वेश्चन में हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट है तो इसके लिए cotton is the right answer, B option सही होगा। A safa is also known as, जो सफ़ा है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? पगड़ी के नाम से ना, दुपट्टा स्कार्फ ना कह के पगड़ी कहते हैं। जो गर्म एरिया वाले जो स्टेट हैं जैसे राजस्थान, महाराष्ट्र, पंजाब, इन सब जगह पर आप देखेंगे तो लोग फिरन ये जो सफ़ा है अपने सिर पर बांधे रहते हैं पगड़ी, ठीक है। तो safa is the right answer. Fill in the blanks, Most Indian man wear trousers and jeans with shirts. इसमें शर्ट्स रहेगा कि ज़्यादातर इंडियन जो हैं वो पैंट, जीन्स और उसके साथ शर्ट पहनना पसंद करते हैं। Sari is worn all over India. Second वाले का आंसर है साड़ी। भाई पूरे इंडिया में साड़ी पहनी जाती है, ये अलग बात है कि पहनने का तरीका अलग-अलग होता है। Some dresses are linked with occupation. अभी हम लोगों ने ऊपर सीखा कि कुछ dresses जो हैं जॉब से जुड़ी हुई हैं, जॉब के साथ पहचानी जाती हैं। जैसे पायलट, पायलट का कैसा होता है यूनिफॉर्म, वाइट, तो occupation is the right answer. The dresses of the people depend on the climate of the place. सही बात है, जो लोगों का ड्रेस अलग-अलग तरह का होता है अलग-अलग स्टेट में, वो वहाँ के क्लाइमेट पे डिपेंड करता है, ठीक है। Most schools children wear uniform. भाई स्कूल, हर एक स्कूल में आप जाके देखेंगे तो हर एक स्कूल का कुछ ना कुछ बच्चों का यूनिफॉर्म होता है, ठीक है, तो सभी स्कूल के बच्चे यूनिफॉर्म पहनते हैं। चलिए अब आगे मैच द फॉलोइंग देखते हैं। ये देखिए आंसर दिया हुआ है, मैंने ठीक सामने सामने आंसर लिख दिया है। तमिलनाडु का आंसर होगा डी ऑप्शन लुंगी, तमिलनाडु में लुंगी पहनते हैं लोग। कश्मीर, कश्मीर का ई ऑप्शन होगा फिरन। महाराष्ट्र का सी ऑप्शन होगा कुर्ता पायजामा। आसाम का ए ऑप्शन मेखला चद्दर। राजस्थान का बी ऑप्शन घाघरा चोली। इन ऑप्शंस को आप टिक कर लीजिएगा, ठीक है, अपनी BOOK को कंप्लीट कर लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की तरफ, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन डी सेक्शन का जो है, which two main factors are responsible for dresses of people. लोगों के dresses के लिए अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरह का जो ड्रेस पहनते हैं सभी लोग, उसके लिए कौन से टू मेन फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं। तो टू मेन फैक्टर्स आर, पहला क्लाइमेट ऑफ द प्लेस, उस स्थान का क्लाइमेट यानी मौसम कैसा है। दूसरा, मौसम का मतलब जलवायु, ठीक है। और दूसरा है culture and tradition of the people, वहाँ के लोगों का कल्चर कैसा रहा है, संस्कृति परंपरा कैसी रही है, उनके पूर्वज किस तरह के कपड़े पहनते रहे हैं। ये दो फैक्टर हैं जिसकी वजह से पूरे देश में अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरह के ड्रेस पहनते हैं लोग। Why is there a great variety in dresses in India? अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि इंडिया में dresses में इतनी ग्रेट वैरायटी, इतना ज़्यादा, अ, अंतर क्यों है, इतने ज़्यादा तरह की विभिन्नता क्यों है ड्रेस में।
तो भाई उसका भी तो आंसर यही होगा। Two main factors which responsible for a great variety in dresses of people are climate of the place and second culture and tradition of the people. यही दो मेन रीजन है जिसके कारण इतनी विभिन्नता ड्रेस में, यूनिफॉर्म में हमारे इंडिया में देखने को मिलती है। Question 3, name two states of Indian India having hot and humid climate. ऐसे दो स्टेट बताइए जहां हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट है, गर्मी और नमी वाला मौसम रहता है। What type of dresses worn there, वहाँ किस तरह के ड्रेस पहने जाते हैं। Tamil Nadu and Kerala are two states of India having hot and humid climate. जो तमिलनाडु और केरला है वो ऐसे दो स्टेट हैं बच्चों जहाँ पे बहुत हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट होता है, मौसम नमी वाला मौसम होता है, गर्मी वाला मौसम होता है। Here people worn cool cotton clothes, इस जगह पर लोग जो है कॉटन से बने कपड़े पहनते हैं, उससे उनको बहुत कंफर्टेबल फील होता है। Mention different types of materials used for making dresses. Question number 4 में बताना है कि ऐसे मटेरियल्स बताइए जो ड्रेस बनाने के लिए यूज किया जाता है। तो देखिए different materials like cotton, silk, wool, nylon, rayon, ये कुछ ऐसे मटेरियल्स हैं। Cotton, silk, wool, nylon, rayon मैंने बताया था। कॉटन हमें प्लांट से मिलता है, सिल्क हमें इंसेक्ट से मिलता है, सिल्क वार्म से, वूल हमें सीप से या याक से मिलता है यानी एनिमल से, और जो नायलॉन और रेयॉन है ये सिंथेटिक फाइबर है यानी फैक्ट्री में तैयार किए जाने वाले फाइबर हैं। इन सारे मटेरियल से dresses बनाए जाते हैं, ठीक है, और उन्हीं कपड़ों को हम लोग पहनते हैं। Name the dresses that you like to wear for special occasion. आपको कुछ ऐसे ड्रेस का नाम बताना है जो आप किसी स्पेशल ओकेजन पे पहनना पसंद करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ आंसर लिखा है, I like to wear trousers, jeans with shirt and coat for special occasion. मुझे पैंट के साथ शर्ट या जीन्स के साथ पहन, शर्ट पहनकर उस पर कोट पहनना पसंद है। Next question, more and more people are wearing western clothes these days. आप देख रहे होंगे चाहे बॉयज हों चाहे गर्ल्स हों, आजकल बहुत वेस्टर्न क्लॉथ्स पहनना पसंद करने लगे हैं लोग। मतलब वेस्टर्न क्लॉथ्स का मतलब मैं यूँ कहूँ हल्के कपड़े, कम साइज के कपड़े, इस तरह के कपड़े पहनना लोग पसंद करने लगे हैं। ठीक है, टाइट फिटिंग क्लॉथ्स पहनना स्टार्ट कर दिया है लोगों ने। तो पूछ रहा है कि आप क्या कहना चाहेंगे इस पर? तो भाई लोग वही पहनेंगे जो उनको पसंद है और जिसमें उनको आराम है। तो मैंने यही आंसर दिया, more and more people are wearing western clothes these days because they find them comfortable. क्योंकि इन कपड़ों को पहनने में उनको कंफर्टेबल होता है, उठने बैठने चलने फिरने में, जिसकी वजह से वो लोग इस तरह के क्लॉथ्स को पसंद करते हैं। वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन देख लेते हैं, ये भी जान लेना ज़रूरी है क्योंकि ये भी आपके एग्जाम में आता है यूनिट्स में और ऐसे में। Everyone is wearing new uniform except Mohit on the first day in new school. एक स्टोरी सुना रहा है जिसमें एक मोहित नाम का लड़का है, जब वह स्कूल गया फर्स्ट डे अपनी न्यू क्लास में, तो वहाँ देखते हैं तो सभी बच्चे न्यू यूनिफॉर्म पहन के आए हैं, लेकिन मोहित नहीं पहना था। तो मोहित के दोस्तों ने उससे पूछा कि क्या बात है भाई। Mohit told his friends that his parents are collecting money for his father's heart operation. Mohit ने तब बताया अपने दोस्तों को कि दोस्तों मेरे परिवार के लोग पैसा कलेक्ट कर रहे हैं ताकि मेरे पिताजी का हार्ट ऑपरेशन हो सके, इसलिए इस समय हम लोग खर्च कुछ भी नहीं कर सकते। They could not spend money on a new uniform and books. इसलिए वो लोग मेरे ऊपर बिल्कुल भी पैसा खर्च नहीं कर सकते इस समय। तो ये स्टोरी एक है और इस स्टोरी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछ रहा है, आपको आंसर देना है। पहला, how can his classmates help him. Mohit ने जब अपने दोस्तों को यह बात बताया तो उसके दोस्त उसकी मदद कैसे कर सकते हैं। His classmates help him by sharing their lunch, books etcetera. भाई उसके फ्रेंड जो क्लासमेट हैं वो अपनी बुक शेयर कर सकते हैं मोहित के साथ, उसके साथ अपना लंच शेयर कर सकते हैं, इस तरह से वो मदद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what step can the teachers take so that Mohit does not face any problem in his study. उसके टीचर क्या स्टेप ले सकते हैं मोहित के, ताकि मोहित की पढ़ाई में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो teachers can allow fee relaxation for Mohit study. भाई टीचर जो फीस लगती है स्कूल में मोहित की, उसमें कुछ रिलैक्स दे सकते हैं, टीचर अपने लेवल पर ये काम करा सकते हैं ताकि मोहित की स्टडी डिस्टर्ब ना हो। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, how can the parents of Mohit classmates help. Mohit के क्लासमेट के जो पेरेंट्स हैं, दोस्तों के मम्मी पापा, वो कैसे मोहित की मदद कर सकते हैं।
तो भाई सब लोग अलग अलग जॉब करते होंगे, बिजनेस करते होंगे, हर एक दोस्त के papa mummy. Parents of Mohit classmate, Mohit के क्लासमेट के mummy papa can donate money for his father's heart operation. उसके पापा के हार्ट ऑपरेशन के लिए वो मनी डोनेट कर सकते हैं, दान कर सकते हैं, या फिर मोहित के परिवार के सदस्यों को कुछ हाउस होल्ड वर्क दे सकते हैं ताकि वो लोग काम करके पैसा कमा सकें। तो बच्चों ये पूरा चैप्टर मैंने एक्सप्लेन कर दिया है लाइन बाय लाइन EXERCISE. आप लोगों को इस चैप्टर के EXERCISE को कंप्लीट कर लेना चाहिए और इसे लर्न करना स्टार्ट करना चाहिए। एक बात और, अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया, समझ में आया तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, और अगर अभी तक चैनल पे आप नए हैं और आपने सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और सब्सक्राइब बटन के बगल में जो बेल आइकन होता है उसे प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you, have a nice day.